यात्रियों से भरी बस पल्टी एक दर्जन से जादा घायल कुछ कम्भीर उदम सिंग नगर जुनपत के अंत्रगत सितार गंच के किच्छा जा रही प्राइविट बस आन्यंतरत होकर पलट गई बस पलट तेही चीक पुकार के कारण अफरात तफरी मच गई प्राप जानकारी के अनुसार बस में सीटे फुल होने के कारण कुछ यात्री खड़े होकर यात्रा कर रहे थे वही बस पलटने के कारण लगभग एक दर्जन यात्रियों को चोटे आई तथा कुछ लोग गंभी रुप से खायल हुए गटना स्थल पर पहुँचे पुलिस और आसपास के लोगों ने यात्रियों को बाहर निकाला जबकि बस के ज्राइवर और कंड़क्टर भाग निकले वही एक प्रतेक्ष दर्सी ने ड्राइवर द्वारा फोन पर बात करने और टेस गती होने के कारण बस पलटना बताया साथ ही बस में सवारी की यात्री ने बताया स्टेरिंग के पास शादी कार्ड की गड़ी रखी होने के कारण आव्यवस्था हो रही थी जिस वज़े से ड्राइवर अपना संतुलन को बैठा और वही दुर्घटना में खायल यात्रियों को निकाल कर सितार गन सामदैक स्वासे केंदर पहुचाया जहां उनका प्राथमिक उपचार किया जा रहा है नव भारत समाचार सितार गन से दीपाग भारत द्वाज की रिपाट स्टेरिंग दिशाला ये धीर भी यूज से परबाया था सभी से वह दिखकत है जो फोन के ति तरफ मूह था लेकिन वह इतना कह सकता है जाता है उनके उपर मतलब बच्चे भी वहां दबेते मेरे उपर ड्राइबर गिरे ड्राइबर लेकिने कल पाद जा जाता है कि यह बस सितार गन से किछ्छा जा रहती हो इसा रूट पर संभवता वहां चाला गती से अपना नियंत्रण खो बैठे ऐसा बताए गया जिस जो बहान है वो अनियंतित होकर पलट गया और जिसमें लगबग एक दरजन लुग चोटिल हो गया और उसमें जो चोटिल है हमारे सामगे स्वास्किन सितार गन्मत में होच रहे हैं जिनका कि प्रात्मिक उप्चार किया जा रहा है और एक दो गंबी रूप से भी घायले ह वो हारे सेंटर बहतर रुचातली संदर वित्री तो